अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखा's किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा laccha paratha. आप चाहें तो इसे वेज नॉन वेज ग्रेवी के साथ खा सकते हैं या फिर आप इसे चाय के टाइम पर भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज के लच्छे पराठे बनाते हैं। चलिए, वैसे laccha paratha बहुत सारे तरीकों से बनाई जाती है, मैंने बहुत ही इजी और सिंपल वे बताया है। सबसे पहले एक प्याले के अंदर एक छोटा चाय का चम्मच पिसी हुई शक्कर डाल दीजिए, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक और एक कप रेगुलर नॉर्मल जो दूध आता है नॉर्मल टेम्परेचर पे, तो सुबह वगैरह में हम गर्म करने के बाद जो नॉर्मल रख देते हैं, तो रूम टेम्परेचर पे ये दूध डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए, तब तक मिक्स कीजिए जब तक शक्कर घुल नहीं जाती। वैसे भी तो पीसी हुई शक्कर है। यहाँ आधा किलो मैंने मैदा लिया है, इसे साइड पर कर दीजिए और बीच में एक वेल टाइप यानी कि बीच में एक स्पेस बना दीजिए। इसके अंदर ये दूध का पूरा मिक्सचर डाल दीजिए, बहुत अच्छे से मिक्स करते जाइए। जाहिर सी बात है इतने से दूध में तो आटा गूंदने से रहा, लेकिन जितना आप मिक्स कर सकें और जितना आप इसे आटे को कंबाइन कर सकें उसे दूध से पहले कंबाइन कर लीजिए। उसके बाद नॉर्मल पानी लीजिए और उससे थोड़ा-थोड़ा डालें पानी को और आटा बहुत अच्छा आटा लगा लीजिए। अब आटा लगाना कैसा है मालूम है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मत लगाइएगा, क्योंकि क्या है ना, बाय द टाइम आप प्रोसीजर के एंड तक जाओगे और बेलना या फिर आप हाथों से उसे लच्छे बनाना शुरू करोगे ना, तो वो इतने सॉफ्ट हो जाते हैं ना कि वो पकड़ में ही नहीं आएगा और आप बहुत ही बिखर जाएगी चीज़ें। इसके लिए यहाँ हल्का सा ऐसा आटा गूनिए ना कि एकदम सॉफ्ट ना हो, नॉर्मल जो सॉफ्ट होता है ना, हम हमारा रोटी के लिए कैसे आटा गूंदते हैं, बस उस तरीके से इसे आटा गूंद लीजिए। बहुत अच्छे से इसे मसलिए पहले तो, और लेकिन पानी कम थोड़ा डालिएगा। इतना मसलिए चार पाँच मिनट तक अच्छे से मसलिए। इस समय मैंने पानी कम डाला है लेकिन मसला बहुत अच्छे से है। जब अच्छे से मसल ले और इस तरीके से कंबाइंड हो जाए आटा, वो तेल लगा दीजिए ऊपर नीचे साइड पर बहुत अच्छे से, सो दैट वो पापड़ी टाइप बन जाती है ना, सूखा ऊपर जब हो जाता है तो पापड़ी टाइप ना बन जाए। और इसे ढक कर आप दो तीन घंटे के लिए साइड पर बाहर ही रहने दें। अगर आपके पास दो तीन घंटे ना हो तो आप आधा एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। मैंने एक घंटे के लिए साइड पर रखा था। चलिए जब एक घंटा हो जाए तो इसे बहुत अच्छे से सबसे पहले तो इस तरीके से फिर से आटे को गूंद लीजिए। तकरीबन मैं चार पाँच मिनट तक फिर से आटे को गूंद लेती हूँ। मैं तो इन्हें सब पटकती भी हूँ <laughs> इस तरीके से, आपको भी पटकना है तो आप पटक सकते हो, नहीं तो कोई बात नहीं। आप इसे बहुत अच्छे से गूंद लीजिए चार पाँच मिनट। जब चार पाँच मिनट हो जाए तो मैं यहाँ पेड़े बना लेती हूँ। पेड़े तकरीबन मैं सात पेड़े बना रही हूँ, क्योंकि मैं मीडियम साइज़ के पराठे बना रही हूँ। आपको भी पता होगा पराठे अगर आप बोल रहे हो तो पराठे थोड़े से मोटे ही रहते हैं, रोटियों जैसे पतले तो रहते नहीं हैं। अब ये टोटली आपके ऊपर है, आपने जितने पराठे निकालने हैं आप उस हिसाब से बना लीजिए इसके पेड़े। अब जब आप तोड़ दें पेड़े को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो इस तरीके से इसे बहुत अच्छे से बॉल बनाते जाएँ एक पेड़ा लेके और इस तरीके से बना बना के बॉल्स को और चपटा करके साइड पर रखते जाएँ। मेक श्योर आप ऊपर और नीचे अच्छे से तेल लगाकर फिर साइड पर रखते जाएँ। मैंने सारों को एक एक को ऊपर और नीचे तेल लगा लगा कर अब मैं इसे एक बर्तन के अंदर डाल देती हूँ, भगोने के अंदर, और इसे ढक कर तकरीबन आधे घंटे तक इसे ऐसे साइड पर बाहर ही रहने दीजिए। चलिए तकरीबन आधा घंटा हो चुका है इसे रख कर। मैं यहाँ खोल लेती हूँ, कितने खूबसूरत लग रहे हैं माशाल्लाह। <laughs> तो अब एक पेड़ा लीजिए इस तरीके से। मैं सूखा आटा नहीं लगा रही हूँ, आप चाहे तो लगा सकते हैं। अब इसे है ना एक बहुत अच्छी सी रोटी बेल लीजिए। अब मैं थोड़ा सा इस पे अभी भी आप देख रहे हो मैं थोड़ा तेल लगाई हूँ, मैंने सूखा आटा नहीं लगाया है। हाँ अच्छा, इसे बहुत अच्छे से आप जब रोटी बेले ना तो ये जो मेरा जो पाटला है जिस जिस पे मैं रख के बेल रही हूँ उसकी साइज का मैं बना लेती हूँ। इसका मतलब बड़ी रोटी आपको बनानी है। चलिए अब हम इसके लच्छे बना लेते हैं बढ़िया से। तो इसके ऊपर सबसे पहले तो आप असली घी चारों ओर फैला दीजिए इस कदर। असली घी बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टेप के अंदर, बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। इसके ऊपर सूखा आटा डाल दीजिए और उसे भी चारों ओर फैला दीजिए। अब आप चाहें तो मैदे का सूखा आटा लें या फिर हमारे गेहूं का भी ले सकते हैं। मैं गेहूं का ले रही हूँ, कोई बात नहीं, आप कोई भी ले सकते हैं। अब आप जो हम प्लीट बनाते हैं ना, इस तरीके से आप मतलब थोड़ा सा पोर्शन लीजिए और एक के ऊपर एक इस तरीके से रखते जाएं। तो ये आप देख सकते हैं आधे इंच की प्लीट आपको ऊपर मिल रही है ना। अच्छा, आपने बचपन में पंखा बनाया होगा, राइट? बस ऐसा ही करना है, आपने पंखा बनाना है, सही पकड़े हैं। तो अब आप इसे पंखा बना लीजिए, यानी कि प्लीट बना लीजिए, और ऊपर वाली जो प्लीट है, सबसे ऊपर वाली प्लीट, उसे थोड़ा सा दबा दीजिएगा हल्के हाथ से। देख सकते हैं आप। अब ये जो प्लीट आप हल्के हाथ से दबा देंगे ना ऊपर सबसे फर्स्ट वाली, उसके बाद ये जो पाटला है मैं उसके ऊपर रख कर इस तरीके से पटकती जा रही हूँ। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि हमारी जो हमने ये जो हमें मिली है प्लीट्स, ये हम लंबी कर रहे हैं। तो पटक पटक के पटक पटक के हम इसे खींच खींच के लंबी कर रहे हैं। तो अब मैं तो पाटले के ऊपर रख के कर रही हूँ, पटक रही हूँ, आप आपका जो नीचे का प्लेटफॉर्म साफ हो तो उसके ऊपर भी रख सकते हैं। अब आप देखिए इतनी सी देर के अंदर कितना अच्छा लंबा हो चुका है। अब जब आप देख लें कि अच्छा जितना आपको लंबा चाहिए, अच्छा खासा लंबा आप कर सके, जितना आप स्ट्रेच कर सके, बस इसमें इतना है कि उसकी कैपेसिटी कितनी है स्ट्रेच होने की, जितना स्ट्रेच हो सके उतना स्ट्रेच कीजिए। फिर आपको लगे हल्का हल्का बस टूटने लगा है, बस वहां आके आप रोक दीजिए। और अब मैं क्या कर रही हूँ, जो प्लीट था ना उसे मैं साइडवेज करके इसे इस तरीके से चारों ओर ऐसा घुमाते जाएं जलेबी की तरह, और पीछे उसे डाल दीजिए और ऐसा प्रेस कर दीजिए। ऊपर असली घी और पीछे भी असली घी लगाएं और इसे साइड पर रखते जाएं। इसी तरीके से आप सारे एक एक करके सातों को बना लीजिए। ये देखिए मैं फिर से बता देती हूँ पूरा प्रोसीजर आप देख सकते हैं। इसके ऊपर मैंने असली घी लगाया, सूखा आटा लगा के इसकी प्लीट्स बना लीजिए।
ये देखिए कितना लंबा हो गया है ना, आपको मैं दिखा देती हूँ, साइडवेज करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया सा लंबा हो चुका है। अब ये जो ऊपर वाली प्लीट है ना, उसे आप आड़ा करके इस तरीके से रोल करते जाएं। रोल करने के बाद पीछे किसी भी लच्छे के अंदर उसे अटका दीजिए तो वो टक इन हो जाएगा ना। और फिर तेल या घी लगाएं और इसे साइड पर रख दीजिए। मैंने असली घी लगाया है, आप तेल भी लगा सकते हैं, क्योंकि मेन तो मकसद ये है कि ऊपर ये जो ड्राई आउट ना हो और पापड़ी ना हो जाए ये ऊपर के जो इनकी परत के ऊपर। लेकिन जब हम रोटी बेलते हैं तब मैंने असली घी लगाया, वहां लगाना असली घी का हमें ज़रूरी है। अब हमारा खूबसूरत से दिखने वाले पेड़े को लीजिए और इसे हाथों की मदद से स्प्रेड आउट करके एक मीडियम पराठा बना लीजिए। कोई बात नहीं, कोई जल्दी नहीं है, स्प्रेड आउट करते जाएं तो ये एक मीडियम पराठा बन जाएगा। ये हाथों के निशान आपको दिख रहे हैं, बस हल्के हाथ से दो चार बार बेलन उसके ऊपर लाइट हाथों से उसे लगा दीजिए, बेलन को मार दीजिए हमारे पराठे के ऊपर, तो ये जो निशान है वो सारे हट जाएंगे। बहुत ज़्यादा दबाकर मत कीजिएगा बेलन को। और बस ये बन गया हमारा पराठा मज़ेदार सा। साइड पर मैंने तवे को गरम पे रखा है और अच्छा गरम हो जाए तो उसे मीडियम आंच कर देती हूँ। ये पराठा लीजिए और इस तरीके से पलटकर हमारे तवे के ऊपर डाल दीजिए। मीडियम आंच पर एक मिनट फ्राई कर लें, एक मिनट हो जाए तो पलट दीजिए। पलटने के बाद अच्छे से खूब सारा असली घी डालें और इसे हम जैसे सेकते हैं पराठा वैसा सेक लीजिए। मैं स्पेट्यूला से बार-बार इसे इस तरीके से हल्के हाथ से प्रेस करते जा रही हूँ, उलट-पलट करते जाएं, इस तरीके से स्पेट्यूला से प्रेस करते जाएं, तब तक इस तरीके से पकाएं जब तक हमारा जो पराठा है सिक नहीं जाता, अंदर से कच्चा नहीं रहना चाहिए, अच्छे से पक जाना चाहिए। जब अंदर से अच्छे से पक जाए और अच्छे से दोनों ओर से लाइट गोल्डन ब्राउन स्पॉट्स आ जाए तो इन्हें निकाल कर साइड पर रख दीजिए। इसी तरीके से एक-एक करके उसे हाथों की मदद से स्प्रेड आउट करते रहे हमारे पराठे को, या बेल लें और उसके बाद यहाँ सेक लें। साइड पर बेलते जाएं, सेकते जाएं। ये एक तो बन गया, लेकिन दूसरे जो सारे मैंने बनाए ना, पाँच छह जितने भी थे, उन्हें मैंने हाथों की मदद से ही पराठे का शेप दिया है। और मैंने क्या नोटिस किया मालूम है, जब मैंने सेक लिया ना तो मैंने ये नोटिस किया कि ये जो मैंने हाथों से फैलाकर पराठे जो बनाए ना, उसके लच्छे बहुत ज़्यादा उभर कर आ रहे हैं। हाँ, और वो जो हम थोड़ा भी बेलन लगा रहे हैं ना, तो वो थोड़े से चपटे हो जा रहे हैं और एक दूसरे में ज़्यादा प्रेशर के वजह से ये लच्छे हल्के से दब जाते हैं। लेकिन वो भी सही है और ये भी सही वे है। मैंने बिल्कुल भी दूसरे पराठे के बाद बेलन का इस्तेमाल किया ही नहीं है, हाँ। लेकिन आप चाहें तो कर सकते हैं। चलिए इसे भी मैं सेक लेती हूँ, जैसे मैंने पहला वाला सेका इसी तरीके से सारे लच्छे पराठे मैं बना लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना इजी वे था और बहुत ही इजी और बहुत फन वे भी है, बहुत <laughs> मजा आएगा आपको इसको बना कर भी, मुझे बहुत मजा आता है जब भी मैं ये वाला पराठा बनाती हूँ।
अच्छा, यहाँ पर ना मैं एक दो बात शेयर करना चाहूँगी कि आप जब lachha paratha बनाते हैं ना तो एकदम स्टार्ट में जब आप आटा गूंदते हैं, हल्का सा नॉर्मल आटा गूनिएगा, एकदम ज़्यादा सॉफ्ट मत कर दीजिएगा, क्योंकि जब आप उसे लच्छा बनाने के लिए जाओगे, जैसे प्लीट देना और उसे पीटने के लिए जाओगे, तो वो मैनेजेबल नहीं रहते, बहुत सुपर सॉफ्ट हो जाते हैं बाय द टाइम. तो हल्का सा उसे उतना सॉफ्ट आटा स्टार्ट में मत गुनिएगा, क्योंकि हम काफ़ी बार आप देख सकते हैं रेस्टिंग स्टेज पर रखे हैं तो उससे वो सॉफ्ट हो जाता है आगे जाके। ये आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ कितने बढ़िया से लच्छे निकले हैं, आप देख सकते हैं। आप काफ़ी जगहों पे देखेंगे ना तो लच्छा पराठे को हाथों की मदद से क्रश करके एंड में फिर देते हैं, बट मैं नहीं कर रही हूँ वो इसके लिए क्योंकि मैंने बेलन मारा नहीं है, तो वो लच्छा एज इट इज़ खुला हुआ है। वो इसके लिए करते हैं क्योंकि लच्छे खुल जाएं, बट हमारा तो एज इट इज़ खुला हुआ है। तो ये देखिए बढ़िया से बन गए हमारे मज़ेदार से lachcha paratha.
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।